नमस्कार, स्वागत है आपका CNews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। Muzaffarnagar के ssp अभिषेक सिंह ने कांवड़ यात्रा को लेकर जो फरमान अपने जिले में पारित किया था, उसे अब मुखिया योगी आदित्यनाथ ने पूरे प्रदेश में लागू करने का आदेश दे दिया है। जी हां, अब सिर्फ Muzaffarnagar ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश के ठेले और दुकान वाले अपने ठेलों और दुकानों पर अपने नाम की नेमप्लेट लगाएंगे, जिससे कांवड़ यात्रियों को ये पता रहे कि उन्होंने किसकी दुकान से सामान खरीदा है। जहां एक तरफ पहले एसएसपी के इस फरमान से सियासत होने लगी थी, वहीं ऐसे में अब योगी के आदेश के बाद राजनीति और गर्मा गई है। खुद उनकी ही पार्टी के नेता उनके इस आदेश पर सवाल उठा रहे हैं। ऐसे में आइए जानते हैं कौन है वो नेता जो योगी के फरमान पर सवाल उठा रहा है और कौन योगी का समर्थन कर रहा है। उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने आज यानी शुक्रवार को बड़ा आदेश दिया है। आदेश में कहा गया है कि केवल Muzaffarnagar ही नहीं बल्कि अब पूरे प्रदेश के कांवड़ रूट्स पर स्थित खाने पीने की दुकानों पर नेमप्लेट लगानी होगी। दुकानों पर संचालक या मालिक का नाम और पहचान लिखनी होगी। कांवड़ यात्रियों की आस्था का ध्यान रखते हुए ये फैसला किया गया है। सीएम योगी के आदेश के बाद इस मामले के गहराने की आशंका बढ़ गई है। पहले ही विपक्षी दल जिलों में प्रशासनिक आदेशों का विरोध कर रहे थे और अब उनकी ही पार्टी के नेता उनके आदेश पर उंगली उठा रहे हैं। दरअसल पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी नेता mukhtar abbas naqvi ने कांवड़ यात्रा को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर कहा था कि कुछ अति उत्साही अधिकारियों के आदेश हड़बड़ी में गड़बड़ी वाली अस्पृश्यता की बीमारी को बढ़ावा दे सकते हैं। आस्था का सम्मान होना ही चाहिए, पर अस्पृश्यता का संरक्षण नहीं होना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि जन्म जात मत पूछिए, का जात अरूपात, रैदास पूत सब प्रभु के, कोई नहीं जात कुजात। लेकिन अब वहीं जब सीएम योगी के पूरे प्रदेश में ये नियम लागू किया तो नकवी बैकफुट पर आ गए और पुलिस आदेश पर हो रही राजनीति पर बयान दिया। नकवी ने कहा कि प्रशासनिक भ्रम को दूर कर दिया गया है और किसी भी तरह का सांप्रदायिक भ्रम पैदा करने की जरूरत नहीं है। ये किसी मुल्क, मजहब, मानवता के लिए अच्छा नहीं है। आस्था का सम्मान और आस्था की सुरक्षा पर सांप्रदायिक सियासत नहीं होनी चाहिए। वहीं सपा अध्यक्ष Akhilesh yadav, बसपा सुप्रीमो mayawati से लेकर एआईएमआईएम प्रमुख asaduddin owaisi ने इस मामले में प्रशासन और सरकार के खिलाफ हमला बोला था। एक तरफ कई सियासी दल इस फैसले का विरोध कर रहे हैं तो वहीं इस्लामिक संगठन ऑल इंडिया मुस्लिम जमात ने इस फैसले का समर्थन किया है। ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना शहाबुद्दीन रज़वी बरेलवी ने कहा है कि कांवड़ यात्रा के मार्ग पर ढाबा संचालकों, फल विक्रेताओं और अन्य स्टॉल मालिकों के लिए सहारनपुर पुलिस ने जो एडवाइजरी जारी की है उस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
मौलाना ने कहा कि पुलिस की एडवाइजरी कानून व्यवस्था के लिए है, क्योंकि ये एक धार्मिक यात्रा है और पुलिस ने ये व्यवस्था इसलिए लागू की है ताकि इसमें हिंदू मुस्लिम विवाद ना हो। बता दें कि Muzaffarnagar में कांवड़ यात्रा का करीब 240 किलोमीटर का रूट पड़ता है, इसलिए ये महत्वपूर्ण जिला है। यहाँ पुलिस के निर्देश के बाद दुकानों ने अपने अपने नाम के साथ किस चीज की दुकान है उसका नाम लिखकर पोस्टर लगा लिए हैं। किसी ने अपने ठेले पर आरिफ आम वाला तो किसी ने निसार फल वाला की पर्ची लिखकर टांग ली है। आपको ये भी बता दें कि दुकानों पर प्रोपराइटर का नाम डिस्प्ले करने का सुझाव बीजेपी विधायक kapil dev agarawal ने दिया था। kapil dev agarawal ने कहा कि कुछ लोग हिंदू देवी देवताओं के नाम पर दुकान का नाम रखकर फिर उसमें नॉनवेज बेचते हैं, जिसके बाद आज योगी ने विचार करते हुए यह आदेश पारित कर दिया, जिसे लोग बिना किसी विरोध के मान भी रहे हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews bharat.